नमस्कार, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। राजस्थान से एक सनसनीखेज खबर सामने आ रही है। सनसनीखेज इसलिए क्योंकि राजस्थान की सबसे चर्चित, सबसे बड़ा घोटाला पेपर लीक का मामला, और ये सबसे चर्चित है। इस पर ED ने ताबड़तोड़ सुबह से छापेमारी की है और राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के करीबी दिनेश खुरनिया, इसके साथ स्पर्धा चौधरी जो कि सुरेश ढाका की महिला मित्र हैं, और अशोक जैन, इन तीनों के नौ ठिकानों पर तीन शहरों पर अलग-अलग छापेमारी की गई है। और ED की स्पेशल टीम एक Delhi से आई थी और एक गुजरात से आई थी। आपको बता दें, बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। भाजपा सांसद डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा आखिर क्यों कह रहे हैं, वो जयपुर के गणेश कॉम्प्लेक्स में पहुंच चुके थे और उन्होंने वहां धरना दिया और कह दिया जब तक ED के उच्चतम अधिकारी यहां आकर मैं जो बता रहा हूं उसकी जांच नहीं करेंगे, मैं तब तक नहीं उठूंगा। राजस्थान में पेपर लीक हुआ था और ये बहुत बड़े पैमाने पर, आपको बता दें यहां पर डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा ने बहुत गंभीर आरोप लगाए, कहा कि मुख्यमंत्री के ब्लैक मनी का हिसाब जो लोग रखते हैं उसका पूरा खाका मेरे पास तैयार है, और कहा कि जयपुर के गणेश कॉम्प्लेक्स में पाँच सौ करोड़ लॉकर के अंदर है, सोना चांदी सब उपलब्ध है और मुझे ये बात पता है। बड़ी खबर इस वक्त की, तहलका मचाने वाली आग की तरह यह खबर फैली। आपको बता दें, सुरेश ढाका पेपर लीक का मास्टरमाइंड, इसके साथ ही अन्य नाम भी चर्चाओं में आ चुके हैं सामने। इन तीनों के स्पर्धा चौधरी, दीपेश खुरनिया और यहां पर दिनेश खुरनिया के बाद से यहां पर अशोक जैन, ये तीनों के घर पर छापेमारी हुई है नौ अलग-अलग जगहों पर। आपको बता दें कि इसी से खबर फैली और कहा जा रहा है कि इसमें मुख्यमंत्री से तार जुड़े हुए हैं और इन्हीं वजह से इनके बैकग्राउंड कॉन्ट्रैक्ट, आगामी विधानसभा में इनकी हिस्सेदारी, इनकी भूमिका सब चेक किया जा रहा है। जयपुर में छापेमारी के लिए ED ने सर्च के लिए अपनी टीम भेजी थी। ED को सर्च के दौरान कई ऐसे बड़े सबूत हाथ लगे हैं और जहां उन्होंने ED मुख्यालय इस सबूत को भेज दिया। आपको बता दें कि नोटिस के बाद ED मुख्यालय में आकर ED के सवालों के इन सभी नेताओं को जवाब देने होंगे। तो बहुत बड़ी खबर, सीनियर नेताओं के करीबियों पर छापेमारी का दौर, पहले पेपर लीक मामला, उसके बाद इसके पहले मिड डे मील में जो घोटाला हुआ, इसके साथ फूड पैकेजिंग के बड़े नेता को गिरफ्तार किया गया और इसके साथ आपको बता दें राजस्थान में बहुत बड़ी कार्रवाई ED की चल रही है। हर जगह दो हज़ार चौबीस के पहले घोटालों को उजागर किया जा रहा है और यही वजह है कि I N D I A नेताओं में खलबली मची हुई है और सब कह रहे हैं भारतीय जनता पार्टी तो पीछे पड़ गई है, Modi जी सबको जेल भेजेंगे, उसके बाद खुद अकेले राज करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर कहा जा रहा है कि सरकारी एजेंसियां उन्हीं प्रदेश में जा रही है जहां बड़े-बड़े घोटाले हुए हैं। आपको बता दें, शराब घोटाला, पेपर लीक मामला, ये सब विपक्ष के नेताओं का करा धरा है। पश्चिम बंगाल में ममता अपने पूरे भतीजे को फ्री छोड़ चुकी हैं, वो भी घोटाला करते हैं, ममता के करीबी घोटाला करते हैं, तो वहां भी ED चली गई, वहां भी सीबीआई चली गई। सीबीआई ED अभी देखिए बिल्कुल घर नहीं बैठ रही है और बहुत ताबड़तोड़ एक्शंस देखे जा रहे हैं। पेपर लीक का मामला, हजारों युवाओं के सपने चूर हुए थे। राजस्थान का बहुत बड़ा घोटाला, सचिन पायलट खुद युवा नेता होकर इसकी आवाज उठाते रहे हैं। आपको बता दें, अशोक गहलोत से तार जुड़े हैं इन नेताओं के। स्पर्धा चौधरी जो कि यहां पर आपको बता दें, स्पर्धा चौधरी के आवासों पर भी छापेमारी हुई है और वो आरएलपी की महिला मोर्चा की फिलहाल अध्यक्ष हैं। अब हनुमान बेनीवाल को डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा ने ये संदेश दिया कि जल्द ही इसकी आप पूरी भूमिका जो है अन्य नेताओं को देखते हुए बर्खास्तगी शुरू कर दे, अन्यथा आप पर जांच की आंच आ सकती है। ये भी किरोड़ीलाल मीणा, डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा जो कि भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सांसद हैं, इन्होंने हनुमान बेनीवाल को ये संदेश दिया था। आपको बता दें, ED ने दिनेश खोरनिया, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के करीबी बताए जाते हैं, उन पर छापेमारी की। स्पर्धा चौधरी पेपर लीक सरगना, सुरेश ढाका की महिला मित्र है, ये सब पेपर लीक के सरगना है। मास्टरमाइंड है पेपर लीक के सुरेश ढाका। और आपको बता दें कि सुरेश ढाका, अशोक जैन, इन सब पर छापेमारी इसलिए हो रही है क्योंकि ये सब ED में ये दिखाया जा रहा है, ED के अधिकारियों को इनके ऊपर बहुत ज्यादा शक है और इसीलिए कहा जा रहा है कि ED को ब्यौरा डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा ने दे दिया है। पेपर लीक का मामला बेहद गंभीर। यहीं पर आपको बता दें, ED सूत्र के मुताबिक पेपर लीक में शामिल आरपीएससी सदस्य बाबूलाल कटारा और मास्टरमाइंड भूपेंद्र सारण। देखिए, बाबूलाल कटारा, भूपेंद्र सारण, सुरेश ढाका, ये तीनों पेपर लीक के मास्टरमाइंड हैं और इन्हें इनमें से एक को बेंगलोर के एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया गया था और पेपर लीक का मामला 2022 का है। आपको बता दें, भूपेंद्र सारण और बाबूलाल कटारा, इन सबको ED ने रिमांड पर लिया था, जहां बाबूलाल ने पूछताछ में कुछ अन्य लोगों का नाम भी उजागर कर दिया था। बाबूलाल कटारा जो कि आरपीएससी के सदस्य हैं, बाबूलाल कटारा जो है वो यहां पर सदस्य हैं आरपीएससी के, और उन्होंने ही कहा था कि अन्य नेताओं के भी इसमें नाम सामने आ सकते हैं। आपको बता दें कि Congress के बड़े बड़े दिग्गज नेता इसमें शामिल हैं और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के काफी करीबी हैं दिनेश खोरनिया, जिसकी वजह से यह कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री पर भी कई ऐसे सवाल खड़े होते दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि ED अब इन तीनों नेताओं से तीन दिनों तक पूछताछ कर चुकी थी पहले ही, जहां पर भूपेंद्र सारण से भी पूछताछ की गई थी। बाबूलाल कटारा और भूपेंद्र सारण जानते हैं कि कौन लोग पर्दे के पीछे हैं, यानी कि ये जो दोनों मास्टरमाइंड हैं, बाबूलाल कटारा जो कि खुद सदस्य हैं और इसके साथ भूपेंद्र सारण जो कि पेपर लीक के मास्टरमाइंड बहुत बड़े वाले बताए जाते हैं, इनको पता है कि पर्दे के पीछे कौन है, मतलब कौन है। इसी वजह से डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा इतने कॉन्फिडेंस में नजर आए। जयपुर के गणेश कॉम्प्लेक्स में बैठे हुए थे और कह रहे थे 500 करोड़ इन लॉकरों में है, जब तक अधिकारी इसको खुलासा नहीं करते मैं तब तक नहीं हटूंगा, चाहे कितने भी देर हो जाए। तो इसी वजह से भारतीय जनता पार्टी वहां हमलावर है और कहा जा रहा है कि जनता के साथ खिलवाड़ हुआ है और राजस्थान की सरकार इससे गिर जाएगी। वैसे भी जो सर्वे सामने आ रहे हैं, यहाँ पर BJP को हर जगह से राजस्थान में बढ़त दिखाई जा रही है, चाहे हर योजना को फेल करने में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का नाम है, पेपर लीक घोटाला, इसके साथ जो अभी मोबाइल फोन बांटे गए थे वो घोटाला, इसके साथ राजस्थान में पानी नहीं है, महिलाओं के घर पर पानी नहीं है, वहां पर पानी की मुश्किलें हैं, उस पर सरकार ने प्रॉब्लम्स को सॉल्व नहीं किया, इस पर BJP ने वहां दावा किया। तो ये सब तमाम बातें हैं जिससे राजस्थान Congress सरकार बुरी तरीके से घिर गई है। आपको बता दें कि एक गोपनीय दल ने, ED की गोपनीय दल ने दिनेश खोरनिया जो कि अशोक गहलोत के करीबी हैं, अशोक जैन जो कि आज ED की छापेमारी इनके घर पे हुई, और स्पर्धा चौधरी जो सुरेश ढाका की महिला मित्र हैं, इन सभी को पिछले सात दिन तक ED ने इनकी जांच की थी और जांच में इनके bank detail, background, contract, आगामी विधानसभा चुनाव में इनकी भूमिका, सबकी जांच की गई थी। आपको बता दें कि इसके अलावा सिविल लाइन में कई वरिष्ठ नेताओं के संपर्क की जानकारी ED को मिली है कि सिविल लाइन से भी Congress के कई ऐसे वरिष्ठ नेता हैं जो इनके संपर्क में कंटिन्यूअसली हैं जब से पेपर लीक हुआ है। तो ये छोटा मोटा कोई पेपर लीक नहीं था, ये बहुत बड़े लेवल का था। और आपको बता दें कि उसके बाद सभी एग्जाम्स को रद्द कर दिए गए थे जब खबर सामने आ गई थी कि राजस्थान में पेपर लीक हो चुका है। इसके साथ आपको बता दें कि अब इन सभी के रिपोर्टों को ED मुख्यालय भेजा जाएगा और उसके बाद इनको फिर से ED की रिमांड में बुलाया जा सकता है पूछताछ के लिए, जो रिपोर्ट सामने आएगी, जो आधार ED ने निकाला है। आगे मैं आपको बता दूं, किरोड़ी लाल मीणा ने प्रेस वार्ता किया। उन्होंने कहा कि उन्हें सबका जगह पता है जहां करोड़ों की नकदी और ढेरों सोना रखा हुआ है। इनके साथ मीणा ने अपने प्रेस को लेकर बोला कि जहां किरोड़ी लाल मीणा ने दावा किया कि काला धन रखा हुआ है, किरोड़ी लाल मीणा ने यह भी दावा किया कि उनके धरना देने से ED की नजर में वो जगह आएगी जहां पे काला धन पकड़ा जाएगा। उन्होंने कहा, बहुत बड़ा आरोप किरोड़ी लाल मीणा का, राज्यसभा सांसद BJP के, कि इन पेपर लीक माफियाओं का तार मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से जुड़ा हुआ है, क्योंकि दिनेश खोरनिया उनके काले पैसे का हिसाब रखता है। बहुत गंभीर आरोप डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा का। तो ये पूरा पेपर लीक का मामला था और अब देखने वाली बात होगी कि इन सभी धरना के बाद, इन सभी ED के खुलासे के बाद कौन-कौन से नेता हैं जो पेपर लीक में शामिल थे और कौन-कौन अब एक बार फिर से ED की रिमांड पर आगे जाते दिखाई देंगे। तो बने रहिए, आपकी जो भी राय हो जरूर आप इस पर कमेंट करें। आपका बहुत शुक्रिया।